सनातन संस्कृति के प्रचार प्रसार और धार्मिक मान्यताओं की रक्षा के लिए गांव कालरों में एक हजार आठ जलधारा जो तपस्या है वो की जा रही है। तस्वीरें आप देख लीजिए कि किस तरह से एक हजार आठ कुंभ जो है भरे गए हैं शीतल जल से, और इन्हीं से ये कठिन तप जो है यहाँ पर चल रहा है। इकतालीस दिन की तपस्या है जो एक सौ आठ जल कुंभ से शुरू हुई थी और इकतालीस दिन के कठिन तप के बाद ये एक हजार आठ कुंभ तक पहुंची है। क्या कुछ उद्देश्य हैं, क्या कुछ धार्मिक महत्व है और क्या कुछ फायदा इस क्षेत्र के लोगों को मिलेगा, क्योंकि इस तरह के कठिन तप हमारी धार्मिक मान्यताओं में बेहद महत्वपूर्ण है। हमारे साथ Baba Monu Nath जी हैं जो इस कठिन तपस्या को कर रहे हैं, उनसे बात कर लेते हैं। बाबा जी, सबसे पहले तो जानना चाहेंगे कि क्या है ये जलधारा और एक सौ एक हजार आठ जो जल कुंभ है, इनका क्या कुछ महत्व है?
इनका ये सबको फिलहाल तो सबको आदेश, गौ माता की जय। इसका आदेश है, पहले ऋषि मुनि जल में खड़े होकर तप किया करते थे हमारे, और इसका महत्व ये है कि जल का मतलब है धारा। मटका जो होता है, मटके के अंदर धार आती है जल की, और नीचे जो हम तप करते हैं, आसन लगाते हैं, समाधि लगाते हैं, उसका महत्व है जल धारा, जो कठिन है। जैसे टाइम होता है सवा घंटा, दो घंटे, तीन घंटे, जितना भी हमारा तप होता है, उसके लिए नगरी है वो झाल होती है मटके के अंदर, उसमें और मटके डाले जाते हैं। मटके डालने के बाद धार होती है, धार को जल धारा बोलते हैं। जल की जो धार है उसका जलधारा तपस्या बोलते हैं। ये कर्म होता है सवा महीने को नगरी के लिए। कोई भी देवता, कोई भी समाधि है, कोई भी देवी देवता है, उसको चेतन करने के लिए, जैसे कि हमारे इस नगरी में काफ़ी पुराना, पाँच हज़ार सालों पुराना एक तीर्थ था, जो हमारा नगरी से नगरी नगरी के कारण लुप्त हो गया था। तो उसका हमारे लिए नगरी पर भार हो रहा था, उसको भार को दूर करने के लिए तो हमने इस तीर्थ को चालू किया गया। और कर्म करके ही कोई भी चीज़ है, कोई भी रुष्ट देवता है, उसको उजागर करने के लिए, नगरी को चेतन करने के लिए, सेवा भावना उनके अंदर जगाने के लिए कोई भी कर्म किया जाता है। इसलिए हमने ये कर्म जलधारा की है।
तो महाराज जी, क्या कुछ महत्व है इसका, कि उद्देश्य क्या है इसका, क्या संदेश इस कठिन तप के माध्यम से आप समाज को, लोगों को देना चाहते हैं?
इसका महत्व ये है कि नगरी में सबके अंदर सेवा भावना जगाना, देवता के प्रति उजागर होना और सनातन धर्म को बचाना और गौ मत गौ माता की रक्षा करना और एकजुट मन मुटाव सबके अंदर से दूर करना। जन्म मरण एक ही है, सबको एक मिट्टी का खिलौना है ये शरीर, और मिट्टी में ही सबको मिल जाना है। ये जात पात का जो जहर फैल रहा है इसको मिटाना है और सबको प्रेम की भावना ही सिखानी है। सबके अंदर प्रेम जगह रहे, देव रूपी देवता का निवास हो और एक भाईचारा, सबका भाईचारा बना रहे। और यही उद्देश्य है कि एक ये एक माहौल होता है तपस्या का, भाई सबके अंदर उजागर होना, एकजुट होना, नगरी का नगरी को एकजुट करना। और हमारी नगरी में जो भी कर्म है इसके द्वारा डांगर पशु में और पशु पक्षी में और जीव जंतु में और आदमियों में कोई हानि ना हो और उनका स्वस्थ शरीर रहे और दूध पूत में नगरी में कमी ना हो। जो देश पर हमारे नगरी के जो भी फौजी भाई होते हैं वो वहाँ पर बॉर्डर पर रक्षा करते हैं और तब इंसान चैन से सोता है, तो उसकी रक्षा के लिए साधु उसके नाम का भजन करते हैं। और जीव जंतु है वो एक बोल नहीं सकते, जीव जंतु वो बेचारे बहुत नगरी का बाहर उठ नगरी का बाहर उठाते हैं। उनके अंदर से ही नगरी का महामारी आना, हारी बीमारी आना, पशु में पशुओं में गौ माता में, वो गौ माता और डांगर पशु नगरी का बाहर उठाते हैं। उनके आत्मा को उनका बाहर उतारने के लिए इसलिए तप करना पड़ता है, नगरी को चेतन करना पड़ता है। जहाँ शैतान शैतान हो गया वहाँ पर हमें देवी रूपी देवता को जगाना पड़ता है, उसको मनाना पड़ता है। भाई हमारी नगरी में जीव जंतु पशु पक्षी और आम इंसान और दूध और पूत में कमी ना हो, भाई निरोगी काया रहे। और जो आज की पीढ़ी, हमारी युवा पीढ़ी जो उभरती जाने लग रही है, ये ऐसा जहर है, जात पात का ऐसा जहर फैल गया है। एक हमने उसका महत्व है कि तपस्या करके सब सारे इकट्ठा होके, पूरी नगरी इकट्ठा होके, उसका मनमुटाव ये है कि मोटिवेट करना होता है भाई, एकजुट होकर भगवान की आत्मा का ध्यान लगाना और उनके अंदर भावना हो, सेवा भावना हो और भगवान को जगाना होता है कि एक मिलजुल कर सब भाई रहें, कि एक दूसरे की माँ बाप की सेवा करें। सबसे पहला गुरु होता है इस धरती माता पर माँ बाप होता है, जिससे हमारा शरीर बनता है, जिसने इस धरती पर हमारा जन्म दिया है। नौ महीने माँ अपनी कोख में एक नरक में ही रखती है हमारे को, उस नरक से बाहर निकालती है, इस धरती माता पर दर्शन कराती है। और चौरासी लाख योनि भोगने के बाद आदमदेह में हमारा शरीर, आदमदेह का शरीर मिलता है, जो जन्म मिलता है। और इसमें पाप पुण्य का लेखा जोखा होता है, जैसा हम पाप करेंगे वैसा ही हमारे को आगे जीवन मिलेगा। और पाप पुण्य धरती पर एक कलयुग का वास है, तो सेवा भावना जगानी जरूरी है। सनातन धर्म हमारा खत्म होता जाने लग रहा है, उसको बचाना है। और गौ माता के ज़्यादा दुर्गति हो रही है, उसकी रक्षा करनी है। उसकी रक्षा करने के लिए सभी के अंदर एक आत्मा का निवास करना, देवता रूपी यही है। शंकर भगवान से दुआ करते हैं इस नगरी में कभी महामारी ना आए, और महामारी ना आए और हमारे युवा बालक है उनको रोजगार मिलता रहे, सेवा भावना जागती रहे और वो बाहर जाएं तो गांव का, नगरी का, जिले का नाम रोशन करें। सपोज गेम में भी और आत्मा में भी किसी का भी है, कोई दुखिया है उसका भला करें। वहीं भगवान का ये है कि निवास होगा, वही भला कर सकता है। कोई गरीब को रोटी खिलाना, कुत्ते को कुत्ते को रोटी खिलाना, गौ माता की रक्षा करना, उनको बचाना और सनातन धर्म के प्रति एक उजागर करना है। कर्म का मतलब और एक माहौल बनाना होता है, तपस्या करनी, एक नगरी को चेतन करना होता है एकजुट करके। यही उद्देश्य है कि।
तो बिल्कुल देखिए, सनातन संस्कृति की रक्षा की बात की जाए या इस क्षेत्र में शांति की, इसके अलावा सबसे महत्वपूर्ण उद्देश्य जो है कि समाज में खासकर हिंदू संस्कृति में जिस तरह से जातिगत वैमनस्य फैल रहा है उसको ख़त्म करने के उद्देश्य से ये कठिन तप जो है आज किया जा रहा है और आज इसका समापन है। एक हज़ार आठ जलकुंभ से यह जलधारा तपस्या जो है वो आज पूर्ण होगी। करनाल से महेंद्र सिंह, इंडिया न्यूज हरियाणा।